बॉलीवुड की फिल्मों का बिजनेस गिर चुका है पेंडेमिक के बाद से, लेकिन इसके बावजूद पठान 550 करोड़ का बिजनेस की इंडिया में नेट कलेक्शन। अब उम्मीद jawan से है और जितनी भी बॉलीवुड की फिल्में रिलीज हो रही है इन तमाम फिल्मों से कोई उम्मीद नहीं है। जून में जो फिल्म आ रही है ना, जून में उस फिल्म से बहुत ज़्यादा उम्मीद है और उम्मीद होना भी चाहिए क्योंकि jawan आ रही है जून में। शाहरुख खान एक और मास एक्शन फिल्म लेके आ रहे हैं, एक्शन एंटरटेनर लेके आ रहे हैं jawan, जिससे उम्मीद बहुत ज़्यादा है। और jawan बहुत ही बेहतरीन तरीके से फिल्म को बनाया गया है। फिल्म का म्यूज़िक बहुत ज़बरदस्त होने वाला है, एक्शन बहुत ज़बरदस्त होने वाला है, देसी फिल्म है और जो ये फिल्म है ये एक रिवेंज वाली फिल्म है। शाहरुख खान को बताया जा रहा है कि बहुत सारे किरदार हैं, बहुत सारे लुक हैं शाहरुख खान के, और जो इसका पोस्टर आएगा ना, वो पोस्टर देखते ही पब्लिक कहेगी कि भाई साढ़े तीन सौ से चार सौ करोड़ हिंदी लैंग्वेज में ये फिल्म कम नहीं कमाएगी। जहां बॉलीवुड की फिल्में डेढ़ सौ करोड़ नहीं कमा पा रही है, जून में जो फिल्म आएगी वो फिल्म ऐसा तबाही मचाएगी बॉक्स ऑफिस पे कि बॉक्स ऑफिस हिल जाने वाला है। और शाहरुख खान लगातार एक्शन फिल्में बनाएंगे क्योंकि उन्होंने पहले एक्शन फिल्में नहीं बनाई है, बहुत कम बनाई है। अब वो बनाएंगे एक्शन फिल्म और शाहरुख खान अगर masala action out and out commercial film करेंगे तो उनकी फिल्में फ्लॉप नहीं होगी, उनकी फिल्में सीधा सुपरहिट और ब्लॉकबस्टर होगी। अब jawan के पोस्टर आने वाले हैं इसी हफ्ता और एक बहुत बड़ी जानकारी आ रही है। jawan के सिनेमाटोग्राफर हैं रीचा मोइत्रा, इन्होंने पोस्ट की है कि jawan का पोस्टर आ रहा है। jawan नाम तो नहीं लिखा है लेकिन पोस्टर इसी हफ्ता आ रहा है और ये सिनेमाटोग्राफर है jawan का, तो उम्मीद है कि jawan के बारे में बात हो रही है। इसका जो टीजर है वो मई के पहले वीक में आएगा, मई फर्स्ट वीक में आएगा, यानी कि दो मई को रिलीज होगा jawan का टीजर। और उससे पहले पोस्टर आ रहा है, सैटरडे को पोस्टर आ रहा है, यानी कि ईद के दिन पोस्टर आ रहा है। इसी हफ्ता में पोस्टर आने की बात हो रही है, तो ईद से बड़ा दिन क्या हो सकता है। सैटरडे को ईद है और ईद के दिन शाहरुख खान jawan का पोस्टर रिलीज करेंगे और हो सकता है उसी दिन टीजर का डेट भी अनाउंस कर दिया जाए। बहुत बड़ी खबर है दोस्तों कि jawan का पोस्टर ईद पे आ रहा है और इस फिल्म से उम्मीद बहुत ज़्यादा बढ़ गई है क्योंकि jawan से पहले जितनी भी फिल्में रिलीज़ होगी वो सारी फिल्में नहीं चलने वाली है। पेंडेमिक के बाद बिजनेस गिर चुका है, फिल्में नहीं चल रही है। इसके बावजूद शाहरुख खान का jawan फिल्म का जो वीकेंड होगा ना, वो पेंडेमिक से पहले जो फिल्में रिलीज़ हो रही थी ना, उससे ज़्यादा होगा। एक और बहुत बड़ी जानकारी है कि jawan का शूटिंग समाप्त हो गया है। कल आखिरी दिन था, एक गाने की शूटिंग हुई दीपिका पादुकोण और शाहरुख खान के साथ एक गाने की शूटिंग हुई दोस्तों। मास गाना बताया जा रहा है, स्पेशल सॉन्ग बताया जा रहा है। और उससे पहले एक और गाना शूट हुआ नयनतारा के साथ, यानी दो से तीन गाने इस फिल्म में होंगे। दो गाने तो ये हो गए, एक नयनतारा वाला, एक दीपिका पादुकोण वाला।
एक गाना इस फिल्म में ऐसा होगा जिसमें बहुत सारी लड़कियां होंगी, यानी कि डेढ़ सौ से दो सौ लड़कियां होंगी और शाहरुख खान होंगे। तीसरा गाना ऐसा बताया जा रहा है। तो आप कितना एक्साइटेड है jawan के पोस्टर के लिए? और पोस्टर ऐसा रिलीज कर दे रेड चिलीज कि पोस्टर देखते ही फैंस कहें, आम जनता कहें कि भाई ये एक और तीन सौ साढ़े तीन सौ करोड़ वाली फिल्म आ रही है। कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि एक और हज़ार करोड़ वाली फिल्म आ रही है, क्योंकि पोस्टर बहुत मास होने वाला है। अपनी राय रखें और FF NEWS देखते रहें। Take care.